नमस्कार मैं कवीताउनियाल आप देखने मीरिया टुडे टीवी दुनिया भर में इसलाम तेजी के साथ फैल रहा है धना की मशूर एक्टरेस एक्वा पेम पोलू और अमेरिकी फाइटर एंड्रियो टेट के बाद अब फ्रेंच की मशूर टीवी एक्टरेस मरीन अलहिमर ने इसलाम कबूल कर लिया है इसलाम कबूल करने के बाद फ्रेंच मॉडल का कहना है कि उन्होंने अपनी दिल की आवाज सुनी है मुसलिम बनने के बाद फ्रेंच की मॉडल उम्रा करने के लिए साउधी अरब गई हुई है उन्होंने इंस्टाग्राम अकाउट में कई फोटो और वीडियो भी शेयर किये हैं जिनमें वो मक्का मस्जिद में काबा के पास नजर आ रही है इस दोरान उन्होंने हिजाब भी पहना हुआ है फ्रेंच मॉडल ने इंस्टाग्राम पर मक्का मस्जिद की फोटो शेयर करते हुए कहा है कि इस समय वे जो खुशी महसूस कर रही हैं उसकी गहराई को बया करने के लिए उनके पास शब्द भी नहीं है एक ऐसा सफ़र जो आशा है कि मेरा मार्जर्शन जारी रखेगा इंशाल्ला इसके लिए उन्होंने अपने फॉलवर्स का भी धन्यवाद किया फ्रेंच की ये मॉडल मुसलमान कैसे बनी क्या है पूरा मामला मैं आपको विस्तार से बताऊंगी अगर आपको न्यूस अच्छी लगे तो न्यूस को लाइक करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे मीडिया टुड़े टीवी चनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकोन को ज़रूर प्रेस करें आप sha liberi कर जवान होने तक उनका पालनकूशन उनकी सोतेले पिता ने किया था अपने असली पिता के बारे में जानना चाहती थी अपनी पिता और उनका मूल जानने के लिए marie ने काफे रिसर्च की उनकी पिता की रिसर्च की जड़े उन्हें इसलाम के करीब ले गई इस दोरा उन्हें इसलाम से रूबरू होने का मौका मिला जिसके बाद वे इसलाम से प्रभावीत हुई और मुसल्मान बनने का फैसला कर लिया मुसलमान बनते ही उन्होंने एक इसलामिक प्रक्रिया को पूरा करते हुए उम्रा पर जाने का फैसला किया मॉडलिंग से तो मरीन अलहिमर ने काफी नम कमाया ही है साथ ही वे अपनी फ्रेंच टेलिविजन रियाल्टी शो से भी काफी मशूर हुई खास बात तो यह है कि मरीन अलहिमर की एक जुड़वा भेन भी है जिसका नम ओशियन अलहिमर है मरीन की तरह ओशियन भी सोशल मीडिया स्टार और मॉडल है दोनों भेने एक साथ काफी सारी वीडियो और फोटो शेयर करती है इसलाम कबूल करते ही फ्रेंच की मॉडल मरीन अलहिमर साओधी अरब उम्रा करने पहुँच गई है मक्का मश्जिद से उन्होंने काबा समित उम्रा करते हुए कई वीडियो भी शेयर किये फोटो और वीडियो में मरीन मश्जिद में कई अलग लग लोगों के साथ नजर आ रही है इसलाम धरम में उम्रा एक तीर्थियात्रा है जिसे मुसल्मान मक्का मश्जिद में पूरा करते हैं हज उम्रा से थोड़ा अलग होता है उम्रा 15 दिनों में पूरा होता है जबकि हज के लिए 40 दिन का समय लगता है हज को इसलाम में फर्ज कहा गया है यानि इसे जीवन में एक बार जरूर कर लेना चाहिए जबकि उम्रा के लिए ऐसा कोई नियम नहीं है उम्रा के लिए इंसान किसी भी समय पर जा सकता है सिवाए उन दिनों को छोड़ कर जब मक्का और मदीना में हज का समय चल रहा हो आपकी इस नियूस पर क्या राय है मुझे कमेंटर के ज़रूर बताएं अब मैं आपको अगली खबर के साथ मिलूँगे शुक्रिया